इस देश के लोग तंत्र को मेरे परिवार के खून ने सीचा है और जो सोचता है, जो सोचता है कि हमें अपमानित करके हमें डराएंगे, हमें धमकाएंगे जो सोचता है कि तमाम एजन्सियों को लगा कर, हम पे छापे मार कर, हम से कुछ भी कलते हमको हमें डराएंगे, वो घलत सोचते हैं, हम डरने वाले नहीं हैं हम और मजबूती से लड़ेंगे, हम इस देश के लोग तंत्र के लिए कुछ भी करने के लिए तयार हैं यहां पे बैठे हुए, मेरे मन में एक पुरानी बात आई 32 साल पुरानी बात है, मैं 1991 की बात है मेरे पिता की शव यात्रा तीन मूर्ती भवन से निकल रही थी अपनी वहां के साथ और अपने भाई के साथ हम एक गाड़ी में बैठे थे सामने भारतिय सेना की एक ट्रक थी, फूलों से लदी हुई थी उसके उपर मेरे पिता जी का शव था थोड़ी देर काफिला चला, पांच-दस मिन्ट चला फिर राहुल कहने लगे मैं वह तरना चाहता हूँ तो माने मना किया उस समय सुरक्षा का भी बहुत उठा तो माने का नहीं तुम उतर नहीं सकते राहुल ने जिद की नहीं मैं उतरूंगा मैंने मां से का मा उतरने दो राहुल गारी से उतरा उस सेना की ट्रक्ष के पीछे खड़ा होके चलने लगा और तीन मूरती से लेके कड़ी धूप में अपने पिता के जनाजे के पीछे-पीछे पैदल चलते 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 यहां पहुँचा इस जगे से कुछ चार सो पाच सो गस दूर यहां पर मेरे शहीद पिता के अंतिम संसकार मेरे भाई ने किये सुनिए वो चित्र मेरे दिमाग में अभी भी है मेरे मन में है मेरे पिता का शव इस तिरंगे जंडे में लपेटा गया था इस तिरंगे के नीचे मेरे पिता का शव था और उसके पीछे चलते चलते मेरा भाई यहां आया उस शहीद पिता का अपमान भरी संसद में किया जाता है उस शहीद के बेटे को आप देश द्रोही कहते हैं आप मीर जाफर कहते हैं उसकी आप मा का अपमान करते हैं आपके मंद्री मेरी मा का अपमान भरी संसद में करते हैं आपके एक मुख्य मंत्री कहते हैं कि राहूल दान्दी को पता भी नहीं है कि उनका पिता कौन है आपके प्रधान मंत्री भरी संसद में खड़े होकर कहते हैं कि ये परिवार नहरूण नाम को इस्तिमाल क्यों ने करता पूरे परिवार का अपमान करते हैं कश्मीरी पड़ित समाज के रिवास का अपमान करते हैं जिसके तहट एक बेटा अपने बाप के मरने पर पगड़ी पहनता है परिवार की परमपरा को आगे बढ़ाता है लेकिन आप पर कोई मुकदमा नहीं होता आपको दो साल की कोई सजा नहीं मिलती आपको जेल की सजा नहीं मिलती आपको संसत से कोई बाहर नहीं निकालता आपको मना नहीं करता कि आठ सालों के लिए आप चुनाओं नहीं लड़ सकते क्यों? मैं पूछना चाहती हूं क्यों? आज तक हम चुप रहे हैं. हमारे परिवार का आपमान करते गए, करते गए, करते गए. मेरे भाई ने क्या कहा? संसद में वो मोदी जी के पास गए और उनसे गले लगे. मेरे भाई ने कहा, मैं आपसे नफरत नहीं करता हूँ. मेरे दिल में आपके लिए कोई नफरत नहीं है हमारी विचारधारा अलग है लेकिन हमारी नफरत की विचारधारा नहीं है तो मैं पूछना चाहती हूँ एक आदमी का कितना अपमान करोगे कितना अपमान करोगे क्या यही है इस देश की परंपरा आप परिवारवादी कहते हैं तो भगवान राम कौन थे भगवान राम को बनवास में भेजा गया उन्होंने अपने परिवार अपनी धर्ती के प्रती अपना धर्म निभाया क्या भगवान राम परिवारवादी थे क्या पांडव परिवारवादी थे कि वो अपने परिवार की संस्कारों के लिए लड़े और हमें क्या शर्मानी चाहिए कि हमारे परिवार के सदस्य शहीद हुए इस देश के लिए कि इस जंडे में उनका खून है इस धर्ती में उनका खून है इस देश के लोक तंत्र को मेरे परिवार के खूनने सीचा है और जो सोचता है जो सोचता है कि हमें अपमानित करके हमें डराएंगे हमें धमकाएंगे जो सोचता है कि तमाम एजन्सियों को लगा कर हमें चापे मार कर हमसे कुछ भी करते हमको हमें डराएंगे वो गलत सुचते हैं हम डरने वाले नहीं हैं हम और मजबूती से लड़ेंगे हम इस देश के लोग तंतर के लिए कुछ भी करने के लिए तयार है इस देश के लोग तंतर को इसकी नीव कॉंग्रेस पार्टी के महान महापुर्शोने की डाली है कॉंग्रेस पार्टी लड़ी इस देश की अजादी के लिए और आज भी इस देश की अजादी के लिए ही लड़ रही है कभी-कभी मैं सोचती हूँ, मुझे समझ में नहीं आता कि पब्लिक क्या सोच रही है क्या देख नहीं रही है, क्या हो रहा है क्या आपको दिख नहीं रहा है कि आपकी सारी समपत्ती लूटी जा रही है एक आदमी को दी जा रही है गिने चुने उद्योग पत्यों को सब कुछ दिया जा रहा है किसकी संपत्ती है यह राहुल गांदी की संपत्ती है यह आपकी संपत्ती है यह PSU किसके हैं किसके लिए बनाए गए आपके लिए बनाए गए जो ऐसे एक के बाद एक इनको बेचे जा रहे हैं दिये जा रहे हैं इसी से तो आपका रोजगार आता है छोटे उद्योगों से छोटे व्यापारियों से आपका रोजगार आता है, किसी बड़े अडानी से नहीं आता, रोजगार नहीं देते, छीन दें आपका रोजगार, तो आप समझ क्यों नहीं पा रहे हैं, आप गैस के सिलिंडर के लिए हजार रुपे दे रहे हैं, और यहां आपकी सारी संपत्ति किसी को सौपी जा रही है राहूल गांदी जी ने क्या कहा अरे कौन सा इतना बड़ा जुर्म कर लिया कि आप से दो सवाल पूछ लिए जवाब नहीं दे पाएं ना धबरा गए और जो अंकारी होते हैं इताना शाह होते हैं क्या करते हैं जब सवालों का जवाब नहीं दे पाते तो पूरी सत्ता को लेकर जनता को दबाने की कोशिश करते हैं, जो सवाल उठाता है उसको दबाने की कोशिश करते हैं, आपने कभी सोचा है, आपने कभी सोचा है कि ये पूरी सरकार, ये सारे मंत्री, ये सारे सांसद, एक आदमी को बचाने की क्यों इतनी कोशिश कर रहे हैं। इस अडानी में है क्या। कि इसको आप सारी संपति दे रहे हो देश की। बीसो हजारो क्रोड शेल कंपनियों में इनकी हैं। और आप इन पर इंक्वाइरी नहीं कर सकते। यह अडानी है कौन। कि आप सब उनका नाम उठते ही बखला जाते हैं। उनको बचाने में लग जाते हैं। देखिए आप इस देश के देशवासी हैं। यह देश आपका है। यह लडाई आपकी है। आज तमाम नौजवान बेरोजगार क्यूं है। हम इश्तिहार तो देख रहे हैं। वोडिंग देख रहे हैं। Mother of democracy लिखा है। कहते हैं कि हमारी अर्थ के वस्ता बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है। तो इतने नौजवान बेरोजगार क्यूं है। तो जहां जहां हम जाते हैं बेरोजगार नौजवान क्यों दिखते हैं। इतनी महंगाए क्यों है। क्या आप इतने बड़े काम कर सकते हो लेकिन एक गयास सिलिंडर का धानगम नहीं कर सकते है। आप छोटे व्यापारियों की मदद नहीं कर सकते, आप रोजगार नहीं बनवा सकते, तो फिर आपकी सरकार किस काम की है, लोगों को दबाने के लिए है, या अडानी जी को आगे बढ़ाने के लिए है, तो आज ये समय आ गया है, कि हमें गंभीरता से सोचना पड़ेगा, ये सरकार पूरी कोशिश करती है कि आपका ध्यान भटकाया जाए, अब आप सोचिए, कन्या कुमारी से कश्मीर तक एक आदमी चला, उसके साथ लाकों लोग चले, क्या पैगाम लेके चला, किस लिए चला उसके दिल में क्या भावना थी, कि लाकों लोग देश भर से उससे जुड़के चले, समता एकता की भावना थी, आज आपके सारी मीडिया, आपके सारे मंत्री, आपके सारे सांसद, आपके सारे कारे करता कह रहे हैं, कि राहुल जी ने विदेश जाकर देश का अपमान किय राहुल जी ने एक वर्ग का अपमान किया क्या एक आदमी जो कन्या कुमारी से लेकर पांच हजार किलो मीटर कश्मीर तक चलके ये रोज रोज कहता है कि इस देश को एक होना चाहिए सब को समान दृष्टी से देखना चाहिए क्या ये आदमी देश का अपमान कर सकता है क्या ये आदमी एक वर्ग का अपमान कर सकता है तो ये आदमी क्या कर रहा है ये आपकी आवाज उठा रहा है ये क्या कह रहा है कह रहा है कि गरीबों को अपना हक दो नौजवानों को अपना हक दो महिलाओं को अपना हक दो यही तो कह रहा है और हक क्या है हक यह है कि जो आपका है वो आपके हाथों में जाना चाहिए किसी बड़े उद्योगवती के हाथ में नहीं जो प्रदान मंत्री जी के मित्र है यह है आपका हक उसी हक की लड़ाई लड़ रहा है कि पूरे देश की बात है, जब हम कहते हैं, लोकतंत्र को बचाना है, तुम किस बात की को बचाने की कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं हम, लोकतंत्र क्या होता है, खुलके जवाब मांगो, सवाल उठाओ, यही तो लोग तंत्र है कि आपको कोई आपत्ती है कोई समस्या है आप किसी के पास जाकर अपना हक मांग सकते हैं आप कह सकते हैं भाई हमारे लिए यह क्यों नहीं किया इतनी महंगाई क्यों है हमारे लिए रोजगार क्यों नहीं बनाए लेकिन आज यह ही हक आप से चीना जारा है पर्वार्घ निहार इदर उधर भटकाया जाता है और इतनी जीज़ों को फैलाया जाता है जो सच नहीं है जूटों को फैलाया जाता है आप सोचिये राहूल गांदी दुनिया के सबसे दो सबसे बड़े जो शिक्षा के संस्थाने वहां से पढ़के आए हैं हारवर्ड और केमरिज की उनकी डिग्री है केमरिज से उन्होंने एकनॉमिक्स में मास्टर्स डिग्री एमफिल डिग्री उनको मिली आप उसको पपू बनाते हैं यocket पूरे देश भर में आपकी सहायता के साथ मेरे मीडिया के दोस्तों डिग्री आपने देखी नहीं सच्चा ही आपने देखा नहीं उनको पपू बना दिया फिर पता चला कि ये पपू तो यातरा में निकलाया और पता चला कि यह तो पप्पू ही नहीं इसके साथ तो लाखों लोग चल रहे हैं यह इमांदार भी है यह सब बातों को समझता भी है यह जनता के बीट जा रहा है जनता की समस्याओं को सुन रहा है जनता इसके साथ चली जा रही है तो घबरा गए घबरा गए कि राहुल गांधी ने संसद में वो सवाल उठाए जिनका उनके पास जवाब नहीं है क्या किया सुन लीजिए एक तरफ से हसी भी आती है कि एक आदमी को रोकने के लिए इतना सारा करना पड़ा जिस आदमी ने राहुल जी के खिलाफ सूरत में कंप्लेंट लगाई आपको मालूम है कि पिछले साल उसने खुद के चेहरी में जाके बोला इस पे आप स्टे लगा दीजिए एक साल के लिए अपने ही केस पे स्टे लगवाया फिर वापिस कब गए केस खुलवाने के लिए राहुल गांधी के संसद में अडानी के भाषन देने के एक हफ़ते बाद एक हफ़ते बाद वह आदमी वापिस जाता है कहता है केस सुन लिजी अब हम तयार है एक महीने के अंदर अंदर जज कह देते हैं कि राहुल गांधी को दो साल की सजा मिलेगी कि आप अपने देखा इस देश में कितने केस हैं कि यही में दसों साल के लिए पढ़े रहते हैं उनकी सुन्वाई नहीं होती यह तो सुनवाई भी फट से हो गए ंजजमेंट भी फट से हो गई सजा भी फट से हो गई और आपने कह दिया अगले दिन कि आठ सालों के लिए ये चुनाओ नहीं लड़ सकते संसद से बाहर कर देंगे इनको वावा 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 बहुत धहर्य है आप में अरे कायर है कायर है इस देश का प्रधान मंत्री लगा दो केस मुझे पर लगा दो केस मुझे पर जेल ले जाओ मुझे भी लेकिन सचा ही ये है कि इस देश का प्रधान मंत्री कायर है अपनी सत्ता के पीछे छुपा हुआ है अहंकारी है और इस देश की बहुत पुरानी परमपरा है इस देश की बहुत पुरानी परमपरा है हिंदू धर्म की पुरानी परमपरा है कि अहंकारी राजा को जनता जवाब देती है और इस देश की बहुत पुरानी परमपरा है कि अहंकारी राजा को ये देश पहचानता है मेरे परिवार ने मुझे एक चीज सिखाई है कि ये देश दिल से बोलता है और दिल से सुनता है ये देश सचाई को पहचानता है और मैं जानती हूँ कि आज वो दिन है जब से सारा कुछ बदलने लगेगा मेरे मीडियोक मीडिया के साथियों मैं आप से कहना चाहती हूँ बहुत हो गया है बहुत हो गया है मैं जानती हूँ आप पर कितना दबाव है मैं जानती हूँ कि आपको लाइन भेजी जाती है कि आज आपको ये कहना है आज आपको ये लिखना है लेकिन आपकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, आज लोग तंत्र खत्रे में हैं, अगर सरकार सवाल उठाने वाले को आज सालों के लिए संसद से निकाल सकती है, अगर कह सकती है कि तुम्हें चुनाव लड़ने की ही अजासत नहीं है, तो बहुत गरबढ़ है, बहुत हो रहा है, और ये लोग कंत्र के लिए ठीक नहीं है, ये इस देश के लिए ठीक नहीं है, जब आप पत्रकार बने, शुरू शुरू में जब आप काम के लिए आए, तो आपके दिल में भी, ये होगी बात कि देश के लिए मैं सचाई बोलूँगा, मैं सचाई बोलूँग आज आप बोल नहीं पा रहे हैं, हिम्मत करिए, खड़े हो जाईए आप भी और जैसे खड़गे जी ने कहा, कि तमाम पार्टियों ने आज अपनी आवाज उठाई है उनका हम सब धन्यवाद देते हैं और हमें हम सब को एक होना पड़ेगा इसलिए होना पड़ेगा, क्योंकि आज ये देश खत्रे में है आज इस देश की सारी संपत्ती एक आदमी को सौपी जा रही है और उस आदमी को बचाने के लिए पूरी सरकार खड़ी हो जाती है बहुत गलत हो रहा है अगर आज मेरे भाईयों और बहनों आप इसको पहचान नहीं पाएंगे तो इस देश को बहुत खत्रे में डाल देंगे इसलिए यहां खड़े हुए महात्मा गांधी जी की समाधी के कुछी गज़दूर खड़े हुए मैं आपको याद दिलाती हूँ कि कितनों ने इस देश के लिए अपना खून बहाया है कितनों ने इस देश की धरती इस देश की आजादी के लिए अपना खून बहाया है यह अफसर हैं यहां तैनात खड़े हैं इसी तरह से इनके भाई सरहत पर खड़े होते हैं हमारे लिए आज भी अपना खून बहार हैं क्या इसके लिए क्या डानी जी के लिए कि अपने देश के किसान के लिए अपने देश के गरीब के लिए अपने देश के छोटे व्यापारियों के लिए महिलाओं के लिए अपने बच्चों के भविश्य के लिए हम सब अपनी जान देने के लिए तयार है तो मैं आपसे आग्रे करती हूँ मेरे देशवासियों आखे खोल लो समय आ गया है डरो मत राहुल गांधी के शब्दों में डरो मत इनका सामना करने के का समय आ गया है एक जुठ हो जाओ सामना करो इस देश की सच्चाई को भारो इस देश की एकता को बनाए रखो और इस देश को आगे बढ़ाओ जैहिंद झाल